हम लोग डिस्कस करेंगे Molecular Basis of Inheritance के चैप्टर के टेस्ट वन के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को, और जिसके माध्यम से कई कॉन्सेप्ट भी लर्न करेंगे। ये पहला क्वेश्चन हम लोगों के डिस्कशन में, जिसमें हमसे पूछा गया है डीऑक्सीराइबोज शुगर के बारे में जो डीएनए में प्रेजेंट है, और ये अलग-अलग ऑप्शंस हमको दिए गए हैं। क्वेश्चन पूछना क्या चाह रहा है, पहले तो आपको लर्न करना है कि डीऑक्सी मतलब, ज्यादातर बच्चा पहचानता है डीऑक्सी मतलब एक ऑक्सीजन कम है, इस शुगर में डीऑक्सीराइबोज में एक ऑक्सीजन कम है। अब आपसे पूछ रहा है कि ये उस शुगर के कौन से कार्बन पर एक ऑक्सीजन कम है, और उसी के ऑप्शंस दिए आपको three prime, five prime, two prime, one prime. करना क्या चाह रहा है, बताना क्या चाह रहा है, ये रिप्रेजेंट करेंगे जरा। न्यूक्लिक एसिड्स में दो प्रकार की शुगर्स हैं, राइबोज एंड डीऑक्सीराइबोज। जो राइबोज शुगर है उसकी स्थिति क्या है, राइबोज शुगर में ये कंडीशन, कार्बन भी मार्क करूंगा अभी, ये राइबोज शुगर, इसमें ये इसका वन प्राइम कार्बन कहलाता है, two prime carbon, three prime carbon, four prime carbon और ये फाइव प्राइम कार्बन। रिंग में पांचवां स्थान ऑक्सीजन का है, पांचवां जो कार्बन है वो रिंग के बाहर है। अब जरा इसका कंपैरिजन आप डीऑक्सीराइबोज से कर लीजिए। डीऑक्सीराइबोज शुगर की जो स्थिति है उसमें ये कंडीशन है। डीऑक्सी मैंने कहा एक ऑक्सीजन कम है, और अब आपको एकदम क्लियरली दिख जाएगा कि कहां पर एक ऑक्सीजन कम है। वही पोजीशंस यहां पर, ये वन प्राइम, टू प्राइम, ये जो ऊपर टोपी पहनाते हैं ना, इसको बोलते हैं प्राइम। कुछ लोग वन डैश टू डैश बोलते हैं, मीनिंग सेम है। ये थ्री प्राइम, फोर प्राइम और फाइव प्राइम। अब आप खुद ही देख लीजिए, ये सेकंड कार्बन की जो पोजीशन थी रिंग में, ये पोजीशन, इस पर राइबोज में तो OH है, जबकि डीऑक्सीराइबोज शुगर में इस पोजीशन पर यहां पर OH की जगह क्या है, H है। इसका मतलब डीऑक्सीराइबोज शुगर जो डीएनए में प्रेजेंट है वो डीऑक्सी है। किस पोजीशन पर? वो डीऑक्सी है टू प्राइम पोजीशन पर। यही हमारा आंसर भी है जो आप यहां ऑब्जर्व कर रहे हैं, यही हमारा आंसर भी है। So concept must be clear about the two type of sugars and their presence. जो राइबोज है वो आप पहचानते हैं, वो किस में है, आरएनए में, और ये डीएनए का क्वेश्चन ही है। डीऑक्सीराइबोज शुगर वो किस में है, डीएनए में। नाम भी उनके उसी से है, ribonucleic acid and deoxyribonucleic acid.
फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के डिस्कशन में आ गया यहां पर, जिसमें जो अगली क्वेरी हम लोगों से की गई है वो क्वेश्चन क्या कहता है, बहुत क्लोज पॉइंट रख के क्वेश्चन पूछा है मैंने। During synthesis, during protein synthesis when complete polypeptide is formed, आपसे क्या पूछना चाहता है, जब ये कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड बन जाता है तो इस पॉलीपेप्टाइड को आखिरी टीआरएनए से, लास्ट टीआरएनए से अलग करने की जो जिम्मेदारी है वो किसकी है? लास्ट टीआरएनए मॉलिक्यूल से इस पॉलीपेप्टाइड को सेपरेट करने की जिम्मेदारी किसकी है, ये आपसे पूछा गया है। पहले जरा ऑब्जर्व कर लें डायग्राम को। यहां पर ये आखिरी टीआरएनए है, ये लास्ट टीआरएनए है, जोड़ दिया मैंने, जिस पर अभी तक ये अब तक की बनी हुई पॉलीपेप्टाइड चेन जुड़ी हुई है। यहां पर ये आखिरी में एक कंपोनेंट आ गया रिलीज फैक्टर। ये आखिरी टीआरएनए जहां पर ये जुड़ा हुआ है, ये इसका आखिरी सेंस कोडोन है। रिलीज फैक्टर किसके अपोजिट आकर बाइंड किया हुआ है? स्टॉप कोडोन, जो आप पहचानते हैं तीन प्रकार के हो सकते हैं, जो यहां पर यूएजी, यूएएन, यूजीए, तीन प्रकार के स्टॉप कोडोन मार्क किए गए और बाद में ये पॉलीपेप्टाइड चेन अलग हो गई। आपसे क्वेश्चन पूछा है ये पॉलीपेप्टाइड चेन अलग कैसे हुई, क्या क्या ऑप्शंस आपको दिए यहां पर। ये पॉलीपेप्टाइड चेन को स्टॉप कोडोन ने अलग कर दिया। ज्यादातर बच्चा यही पहचानता है कि जी ट्रांसलेशन को टर्मिनेट करने की जिम्मेदारी किसकी, स्टॉप कोडोन की। लेकिन बाकी ऑप्शंस पर ध्यान देने की जरूरत है। Elongation factor, release factor, ribosomal RNA. Ribosomal RNA तो क्या पार्ट है ना राइबोसोम का ही है। इसका मतलब जो मेन झगड़ा है वो दो ऑप्शंस के बीच में है, एक ऑप्शन है स्टॉप कोडोन का और एक ऑप्शन है रिलीज फैक्टर का। स्टॉप कोडोन ट्रांसलेशन के प्रोसेस को रोक जरूर रहा है, लेकिन पॉलीपेप्टाइड चेन को तोड़कर, ये जो आखिरी बॉन्ड है इसको तोड़कर पॉलीपेप्टाइड चेन को फ्री करने की जिम्मेदारी स्टॉप कोडोन की नहीं है। Correct answer is release factor. Correct answer is release factor. Release factor क्या करता है, ये जो बॉन्ड है आखिरी अमाइनो एसिड और टीआरएनए के बीच में, उसको तोड़ने की जिम्मेदारी है। और अगर इसमें CHEMISTRY लगाऊं तो ये बॉन्ड होता है एक प्रकार का एस्टर बॉन्ड, उस एस्टर बॉन्ड को तोड़कर पॉलीपेप्टाइड चेन को रिलीज कराने का काम करता है रिलीज फैक्टर। यही आपका आंसर है। फिर इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के डिस्कशन में आता है। यहां पर अगले क्वेश्चन में आपसे क्या पूछा गया है कि जब प्रोटीन सिंथेसिस, फिर प्रोटीन सिंथेसिस का कॉन्सेप्ट लिया, जब प्रोटीन सिंथेसिस का प्रोसेस चल रहा होता है तो नया चार्ज टीआरएनए जो अगले अमाइनो एसिड को लेकर आता है, वो इस राइबोसोम कॉम्प्लेक्स की जो एमआरएनए के ऊपर जुड़ा हुआ है, इसकी कौन सी साइट, कौन से स्थल पर आकर एंटर करता है, ये आपको ऑप्शंस दे दिए, P site, A site, E site, active site. अब आप इनमें अप्लाई करेंगे, अप्लाई करेंगे तो आपको पहले जानकारी चाहिएगी। ये जो पी साइट है ये कहां है, ए साइट, ई साइट। पहले इनके पोजीशंस बताता हूं। पी साइट का मतलब ही होता है पेप्टिडाइल साइट, ये होता है पेप्टिडाइल साइट। इसका मतलब जहां पर अब तक की बनी हुई पेप्टाइड चेन है उसको बोलते हैं पी साइट। ये जो स्थान है ये पी साइट है। ए साइट शब्द का मीनिंग ही होता है amino acyl site, amino acyl site. इसका मतलब जहां पर नया अमाइनो एसिड एंटर करता है वो एमिनो एसाइल साइट है। ये जो पोजीशन है ये ओल्ड ए साइट है। ओल्ड क्यों लिख रहा हूं वो भी बताऊंगा। ये पुरानी ए साइट है, अब तक की ए साइट है। जहां से पुराना टीआरएनए बाहर जाता है, जो अमाइनो एसिड दे चुका, वो होती है एग्जिट साइट। वो क्या होती है? Exit site. ये एग्जिट साइट है, ये टीआरएनए यहां से बाहर जा रहा है। ये अब तक की कंडीशन है। ये आ रहा है नया टीआरएनए, किसको लेकर? अमाइनो एसिड को लेकर। ये रहा टीआरएनए, ये इसका कोडोन और ये रहा इस पर जुड़ा हुआ अमाइनो एसिड। आपसे पूछ रहा है इसकी एंट्री बताओ कहां पर है। ये नई ए साइट होगी, न्यू ए साइट। इसकी जो एंट्री है वो नई ए साइट पर होगी। तो नया अमाइनो एसिड टीआरएनए के साथ एंटर करता है एमिनो एसाइल साइट पर या ए साइट पर, और वही हमारा करेक्ट आंसर भी है। एंट्री बिल्कुल सिंपल NEET बेस्ड चलना है। क्या साधारण पॉइंट एनसीईआरटी के क्वेश्चंस में से उठाकर हमसे पूछ सकता है। So this is our correct answer, A site. फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन का डिस्कशन लेंगे। अगले क्वेश्चन के डिस्कशन में हमसे जो सवाल किया गया है, एनसीईआरटी का डायग्राम लिया हमने। उस एनसीईआरटी के डायग्राम में वही तरीका सिंपल एबीसी कर दिया, और ये कंपोनेंट आपसे पूछे हैं कि ये कंपोनेंट क्या-क्या हैं। ट्रांसक्रिप्शन का डायग्राम है एनसीईआरटी का। एनसीईआरटी के इस ट्रांसक्रिप्शन के डायग्राम में आप पहचानेंगे ये डीएनए हेलिक्स, इस पर आकर जुड़ता है आरएनए पॉलीमरेज, एक प्रोटीन फैक्टर उसकी सहायता करता है। उस प्रोटीन फैक्टर को क्या बोलते हैं जो स्टार्टिंग में ट्रांसक्रिप्शन को स्टार्ट करने में सहायता करता है, वो पहचानना है। फिर जब ट्रांसक्रिप्शन टर्मिनेट होता है तो वहां भी एक प्रोटीन फैक्टर सहायता करता है, वो पहचानना है। यही पूछा गया है। यहां जो ये बड़ा कंपोनेंट है एनसीईआरटी के डायग्राम में, जिसको मैंने यहां पर ए मार्क किया है, यह है आरएनए पॉलीमरेज। जो स्टार्ट करने में सहायता करता है वो है सिग्मा फैक्टर। जो सिग्मा फैक्टर एक प्रोटीन है, ये स्टार्टिंग में सहायता करता है, सपोर्ट करता है।
और जो प्रोसेस को, ट्रांसक्रिप्शन के प्रोसेस को टर्मिनेट करने में सहायता करता है वो यहां पूछा है सी में। ये जो टर्मिनेशन वाला है वो कहलाता है रो फैक्टर, वो कहलाता है रो फैक्टर। ये टर्मिनेशन में ध्यान रहे, ट्रांसक्रिप्शन के टर्मिनेशन की बात कर रहा हूं, ये टर्मिनेशन में सहायता करता है। और एक पॉइंट कॉमन है इनमें, ये बड़ा वाला गोला, ये बड़ा वाला गोला, ये क्या है? आरएनए पॉलीमरेज। अब आप पहचान लो, तो ये जो ए है ये बड़ा वाला गोला है, ये है आरएनए पॉलीमरेज। जो बी है स्टार्टिंग में सहायता कर रहा है, सिग्मा फैक्टर प्रोटीन है, ट्रांसक्रिप्शन इनिशिएट करने में सहायता करेगा। और जो सी है वो रो फैक्टर है जो टर्मिनेट करने में सहायता करेगा। आंसर आ गया, एनसीईआरटी के पॉइंट है और उनसे ये हमारा आंसर मार्क हो गया। पहचान एकदम क्लियर होनी चाहिए, बार बार कहूंगा NEET टारगेट करना है, ये आपका एनसीईआरटी बेस्ड डायग्राम वगैरह एकदम आपकी टिप्स पर होनी चाहिए। ये आपका आंसर बन गया यहां पर ऑप्शन नंबर थ्री। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोगों के डिस्कशन में, जिसमें प्रोटीन सिंथेसिस के बारे में और एक क्वेश्चन पूछा गया है। कहता है कि जब पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है तो किस प्रकार से पेप्टाइड बॉन्ड बनता है, अमाइनो एसिड्स के कौन से भाग आपस में जुड़ते हैं और किस प्रकार का रिएक्शन चलता है। इसको रिप्रेजेंट करने के लिए अलग अलग ऑप्शंस आपके सामने रखे। मैं इन ऑप्शंस को साधारण तरीके से आपको समझाऊंगा। पहला ऑप्शन क्या कहता है? पहला ऑप्शन कहता है कि किसी अमाइनो एसिड का कार्बोक्सिल ग्रुप अगले अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से जुड़ता है, अगले अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से जुड़ता है और इसमें वाटर का एडिशन होता है। यही गलती की है, वाटर का एडिशन नहीं होता, ये एक डिहाइड्रेशन रिएक्शन है। दूसरा ऑप्शन आपसे कहता है कि किसी अमाइनो एसिड का कार्बोक्सिल ग्रुप अगले अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से जुड़ता है और इसमें वाटर का एलिमिनेशन होता है। आप कहते हैं वाटर मोइटी, मोइटी मतलब, मोइटी मतलब यूनिट, अंग्रेजी से नहीं घबराना, भाग नहीं जाना ऑप्शन देख के, मोइटी मतलब यूनिट। ये पॉइंट एकदम करेक्ट है, आंसर भी यही बनेगा कि कार्बोक्सिल ग्रुप अगले अमाइनो एसिड के अमाइनो ग्रुप से जुड़ता है और इसमें वाटर का एलिमिनेशन होता है। बाकी इनमें क्या प्रॉब्लम है, अमाइनो ग्रुप यहां अगले के कार्बोक्सिल से जुड़ेगा, यही गलत हो गया, यही गलत हो गया। तो इसका मतलब यह हुआ कि हमारा जो करेक्ट आंसर बनेगा वो करेक्ट आंसर बनेगा सेकंड। कैसे बनेगा वो भी शो करूंगा, ऐसा नहीं है पहले इस ऑप्शंस को यहां पर आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूं, किस प्रकार से बनेगा उसको भी लूंगा। पहले यह लर्न कर लेना है कि carboxyl group of one amino acid associates with amino group of next amino acid.
With the release of one water unit. एक वाटर यूनिट रिलीज होने के साथ पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा। कैसे होगा ये जरा रिप्रेजेंट करके हम लोग यहां पर देखेंगे। इसका रिप्रेजेंटेशन यहां पर शो करूंगा आपको। ये आंसर आ गया पहले तो हमारा। अब ये हमसे करवाना क्या चाह रहा है, अगर इतने पर आपको बात ये समझ में नहीं आती है तो ये हमसे क्या रिप्रेजेंट करवा रहा है उसको जरा यहां लिखकर देखते हैं। ये हमसे कहना चाह रहा है कि कोई अमाइनो एसिड है, ये अमाइनो एसिड का जनरल रिप्रेजेंटेशन, ये कोई मैंने अमाइनो एसिड ले लिया जिसके फंक आर ग्रुप को, फंक्शनल ग्रुप को मैंने वन लिखा, मतलब ये पहला अमाइनो एसिड और ये इसका इधर अमाइनो ग्रुप। अब इसको जोड़ना है मुझे अगले अमाइनो एसिड से। इसको अगले अमाइनो एसिड से जोड़ने के लिए मैंने यहां पर ये नेक्स्ट अमाइनो एसिड लिखा। ये इधर अमाइनो ग्रुप आएगा अगले अमाइनो एसिड का, ये एन एच टू ग्रुप को ऐसे लिखा है मैंने, ये एच आर टू लिखा नेक्स्ट अमाइनो एसिड के लिए, और ये इसका सी ओ ओ एच। अब हमसे जो कह रहा है कि पेप्टाइड बॉन्ड कैसे बनेगा, ऐसे बनेगा जी पेप्टाइड बॉन्ड। ये यहां से माइनस एच टू ओ होगा, ये माइनस एच टू ओ के साथ वाटर मॉलिक्यूल रिलीज होने के साथ पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होगा और रिजल्टेंट आपको पेप्टाइड बॉन्ड के रूप में यहां ये आगे दिखाई देगा। इन दोनों को जोड़ दिया मैंने पेप्टाइड बॉन्ड से। ये तो यहां तक की कहानी थी हमारी। इनको अब पेप्टाइड बॉन्ड से जोड़ दूंगा, ये आ गया इनके बीच में पेप्टाइड बॉन्ड, और ये हमारा केस अगले अमाइनो एसिड के यहां जुड़ने का। हाँ, ये जरा इसको यहां वापस जोड़ते हैं। ये पेप्टाइड बॉन्ड मैं यहां पर बनाना चाह रहा हूं, इस पेप्टाइड बॉन्ड के साथ ये एसोसिएशन ये आ गया। ये जो ग्रीन से आप देख रहे हैं यही क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड है। यही क्या है, पेप्टाइड बॉन्ड है। ये पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन आ गया। अब अपने क्वेश्चन पे अप्लाई करके देख लो, क्लियर दिखेगा, वही बोलूंगा वापस। कार्बोक्सिल ग्रुप ऑफ एनथ, इसको ऐसे लिख सकता हूं ना कि अगर ये एन है तो अगला जो टू है वो एन प्लस वन है। So carboxyl group of nth amino acid is associated with amino group of N plus one amino acid with release of one water molecule to form peptide bond. और आगे ऐसे ही होता जाएगा। इस कार्बोक्सिल के साथ अब अगले का अमाइनो जुड़ेगा, अगले का जुड़ेगा, अगले का जुड़ेगा, ऐसे ही प्रोसेस आगे बढ़ता चला जाएगा। इस प्रकार से पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन होता है। यहां पर यह पेप्टाइड बॉन्ड के साथ एक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपसे पूछ सकता है कि यह पेप्टाइड बॉन्ड बनाया किसने, एंजाइम पूछ सकता है। इस पेप्टाइड बॉन्ड को बनाने का जो एंजाइम है वो एंजाइम कहलाता है पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज। वो एंजाइम कहता, कहलाता है पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज।
सवाल आएगा इसका भी आगे, क्या नाम दिलाया है? पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज, याद रखिएगा, इस पर कई बच्चों ने गलती की है। तो ये पेप्टिडाइल ट्रांसफरेज आ गया, पेप्टाइड बॉन्ड का फॉर्मेशन हो गया। This is complete explanation of this question. फिर उसके बाद अगले क्वेश्चन पर हम लोग आएंगे, जिसमें नेक्स्ट क्वेश्चन में ये डीएनए के रेप्लिकेशन से रिलेटेड ऑप्शन आपके सामने रखे गए हैं। दिखने में ऐसा लगता है यही चारों तरफ फैला हुआ है, सब एक जैसा है ना, ऐसा नहीं है, लुचा है जी। ध्यान से देखना है कि कह रहा है डीएनए के रेप्लिकेशन को रिप्रेजेंट करने के लिए कौन सा डायग्राम करेक्ट है। अपनी बेसिक थ्योरेटिकल नॉलेज लगानी है। डीएनए का जब रेप्लिकेशन होता है तो आप पढ़ते हैं कि एक स्ट्रैंड का सिंथेसिस कंटिन्यूअस और दूसरे का छोटे टुकड़ों में ओकाजाकी फ्रेगमेंट्स के रूप में होता है। कंटिन्यूअस सिंथेसिस किस टेम्पलेट पर होता है? जो टेम्पलेट हो थ्री प्राइम से five prime. Fragments, Okazaki fragments किस पर बनते हैं? जो टेम्पलेट हो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम या फाइव डैश से थ्री डैश। अब अप्लाई करते जाओ। पहला ऑप्शन क्या कर रहा है? टुकड़े बना रहा है, लेकिन कौन से टेम्पलेट पर? जो थ्री से फाइव है। गलत हो गया जी। थ्री से फाइव वाली टेम्पलेट पर तो फाइव टू थ्री कंटिन्यूअस जाता है। सेकंड ऑप्शन क्या कर रहा है? यहां पर एनसीईआरटी के डायग्राम की तुलना में आपसे चालाकी की गई है। सेकंड ऑप्शन में जो फाइव प्राइम से थ्री प्राइम है उस पर ओकाजाकी फ्रेगमेंट बनाए गए, यस। उससे उल्टे डायरेक्शन में बनाए गए, यस। और जो थ्री प्राइम से फाइव प्राइम की टेम्पलेट है उस पर नया डीएनए बनाया गया, कंटिन्यूअस बनाया गया, यस। टेक्निकली ये एकदम करेक्ट पॉइंट दिखता है। बाकी ऑप्शन भी देखेंगे। ये दिखने में एनसीईआरटी के डायग्राम जैसा लगता है, लेकिन मिस्टेक पहचानना, जो टेम्पलेट ही फाइव से थ्री है उस पर कंटिन्यूअस बना दिया, गलत है। यहां पर यह टेम्पलेट थ्री से फाइव है, उस पर कंटिन्यूअस बनाया, इतना पॉइंट तो सही है, लेकिन ओकाजाकी फ्रेगमेंट उधर नहीं बनेंगे, ओकाजाकी फ्रेगमेंट इधर बनेंगे, क्योंकि कभी भी डीएनए रेप्लिकेशन फाइव प्राइम से थ्री प्राइम दिशा में ही जाएगा, थ्री से फाइव नहीं जा सकता। अगर यही फाइव है तो इसके अपोजिट में थ्री आना चाहिए, क्योंकि नया स्ट्रैंड पुराने के एंटी पैरेलल होना चाहिए। ये तो इधर भगा दिया इसने, इसके हिसाब से तो यहां फाइव हो जाएगा, five to three, five to three. इसका मतलब उस डायरेक्शन में ओकाजाकी फ्रेगमेंट नहीं बनेंगे, ऐसे उल्टे बनेंगे। तो यहां पर भी मिस्टेक, यहां पर भी मिस्टेक, यहां पर भी mistake. So correct answer is option number two. Option number two जो है ये हमारा करेक्ट आंसर है रिप्रेजेंटेशन का। टेक्निकल पॉइंट देखने हैं, खाली फोटो देखने से सवाल नहीं बनेगा। तो ये करेक्ट आंसर आ गया। ये ग्रीन भी हुआ है थोड़ा, लेकिन छोटा सा पार्ट है, केवल ऑप्शन ग्रीन हुआ है, ध्यान से देखेंगे तो ये यहां पर इसका एक्सप्लेनेशन आ गया इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम लोग चलेंगे।
अगले क्वेश्चन में जो हमसे पूछा गया है वो पॉइंट जो यहां पर आता है, ये भी यहां फिर मैंने अच्छे खासे स्तर की चालाकी की है, संभल के चलना है, बहुत बच्चों ने इस पर क्वेरी की है। ये ट्रांसक्रिप्शन का डायग्राम मैंने एनसीईआरटी से लिया, जिसमें एनसीईआरटी ने प्रमोटर दिखाया, टर्मिनेटर दिखाया, स्ट्रक्चरल जीन, ये पूरी यूनिट दिखाई है। अब मैंने उसमें थोड़ी चालाकी की है, उसको ध्यान से संभल के पहचानना है। ये आपसे एबीसीडी पूछे हैं, क्या क्रिटिकल पॉइंट है वो भी समझाऊंगा। क्वेश्चन कैसे सॉल्व होगा इस बात पर बहुत ध्यान देना है, वरना जरा से फिसलने से गलत कर लोगे। यहां पर जो रिप्रेजेंटेशन है उसमें इस बात पर बहुत ध्यान देना है कि मैंने ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट कहां लिखी है और डायरेक्शन किधर जा रहा है, डायरेक्शन किधर जा रहा है। एनसीईआरटी के डायग्राम में ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट यहां पर थी और इधर जा रहा था, जबकि मेरे डायग्राम में यहां नहीं है। मेरे डायग्राम में ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट नहीं है, इधर है और ट्रांसक्रिप्शन इधर जा रहा है। लॉजिक लगाओ, जिस स्ट्रैंड का ट्रांसक्रिप्शन होगा that must be three prime to five prime, तो ये इधर से थ्री प्राइम से फाइव प्राइम इसका ट्रांसक्रिप्शन होगा। इसका मतलब ये जो सी वाला स्ट्रैंड है यही टेम्पलेट स्ट्रैंड है, यही क्या है, टेम्पलेट स्ट्रैंड है, इसका ट्रांसक्रिप्शन होगा। ये टेम्पलेट है, थोड़ा शॉर्ट में लिखा है, ये टेम्पलेट है। अगर प्रोसेस इधर जा रहा है इसका मतलब इधर से शुरू हुआ है, इधर से शुरू हुआ है, तो ये जो डी है ये प्रमोटर है, इसका मतलब इधर खत्म होगा, इसका मतलब जो ए है वो टर्मिनेटर है, जो ए है वो क्या है, टर्मिनेटर है। और जिस स्ट्रैंड का ट्रांसक्रिप्शन नहीं होता दूसरे स्ट्रैंड का, वो स्ट्रैंड क्या कहलाता है, सेंस और कोडिंग स्ट्रैंड, वो कहलाता है सेंस स्ट्रैंड या कोडिंग स्ट्रैंड। अब ये आप मैच करके देख लो, आपको आंसर कहां दिखाई देगा। आंसर यहां मैंने शो किया, खूब ध्यान से पहचानना, पहले मेहनत करूंगा इस पॉइंट पर क्योंकि मुझे आपको कॉन्सेप्ट देना है इसका। Correct answer is option number four, correct answer is option number four. जो ऑप्शन नंबर फोर है वो हमारा करेक्ट आंसर है। ये जो ए वाला पार्ट है दैट इज टर्मिनेटर, बी वाला पार्ट कोडिंग या sense strand, C template strand and D is promoter. आपकी एक ही क्वेरी बचेगी, सर ये एनसीईआरटी के डायग्राम से उल्टा दिख रहा है। कोई बात नहीं है, एक स्टेप और लूंगा और एकदम इसको क्लियर करूंगा। एक बात पर पूरा ध्यान देना है, ट्रांसक्रिप्शन मेरे डायग्राम में जा रहा है इधर से इधर। बच्चों का सवाल, क्या ऐसा हो सकता है? बिल्कुल हो सकता है। दो में से एक ही स्ट्रैंड का ट्रांसक्रिप्शन होगा, लेकिन ऐसे थोड़ी होता है कि पूरे डीएनए की लेंथ में ये गारंटी है कि हमेशा दोनों में से उसी एक ही स्ट्रैंड का ट्रांसक्रिप्शन होगा, नहीं, ऐसी कोई गारंटी नहीं है। दो स्ट्रैंड में से एक स्ट्रैंड का ट्रांसक्रिप्शन होगा, पर वो बदल सकता है, वही मैंने बदल दिया। और इसीलिए बच्चे को क्वेश्चन को करने में यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट होता है। कॉन्सेप्ट चाहिए, मतलब आप डायग्राम रट के नहीं बैठ सकते हैं। दोनों को जरा कंपेयर कर देता हूं, आपका एनसीईआरटी का डायग्राम और जो मैसेज मैं आपको देना चाह रहा हूं वो मैसेज मैं यहां पर शो करता हूं, जरा देखना। पहले एनसीईआरटी के डायग्राम का पॉइंट बना रहा हूं। एनसीईआरटी अपने डायग्राम में क्या करता है, ये एनसीईआरटी का डायग्राम, एनसीईआरटी ने अपने डायग्राम में ये बनाया प्रमोटर, ये बनाया टर्मिनेटर। प्रमोटर से टर्मिनेटर की ओर ट्रांसक्रिप्शन जाता है। ये थ्री प्राइम, ये इधर फाइव प्राइम, ये इधर फाइव प्राइम, ये थ्री प्राइम, और यहां तीर लगाकर रख रखा है कि ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट है और उधर जाएगा। तो उसके हिसाब से तो सही है, प्रमोटर से स्टार्ट हुआ, प्रमोटर ने स्टार्ट करने का मैसेज दिया, यहां से स्टार्ट हुआ, इधर गया, तो उसके हिसाब से ये टेम्पलेट, ये टेम्पलेट हो गया और उसके हिसाब से ये कोडिंग हो गया। लेकिन अगर मैं अपने क्वेश्चन में स्टोरी को बदल दूं, ये ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट उधर लिखने के बजाय मैं क्या करूं, ये मैंने आपको डीएनए की लेंथ दे दी और इस लेंथ में ये मैंने बॉक्स बना दिए। तो बेटा आपको खाली बॉक्स की शक्ल देख के नहीं पहचानना है, ये मैंने यहां पर ये और ट्रांसक्रिप्शन स्टार्ट साइट का मैसेज दिया मैंने, यहां इधर एरो लगाया, तो भाई प्रोसेस इधर जा रहा है, तो इसका मतलब यही टेम्पलेट है और ये टेम्पलेट है, तो ये है थ्री प्राइम से फाइव प्राइम और ये थ्री से ये इधर फाइव, ये टेम्पलेट इधर, यहां से स्टार्ट होकर प्रोसेस आगे जा रहा है, तो इसका मतलब ये टेम्पलेट हुआ, कहानी बदल गई ना। और ये क्या हुआ, सेंस या कोडिंग स्ट्रैंड, यही मैंने पूछा था। तो यहां से स्टार्ट हुआ तो ये प्रमोटर, ये टर्मिनेटर, इस प्रकार से लॉजिक चलेगा। तो कंपैरिजन ध्यान से देख लो, ये एनसीईआरटी था, हमने उसको पलट के रख दिया, यूं पलटा और यूं पलटा, और पलटने के बाद कई बच्चा पलट गया। तो संभल के चलना है। ये हमारा क्वेश्चन था जो हमने प्लेस किया है, अच्छे से उसको पहचानना है, इसलिए हमारा आंसर इस प्रकार से गया था। कॉन्सेप्ट पहचानना है, खाली तस्वीर याद करके आगे बढ़ना नहीं है।